Hello friend, welcome to my channel. Friend, aasteen का डिजाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम आस्तीन की लंबाई नाप लेंगे। आस्तीन की लंबाई फ्रेंड हमारी ग्यारह इंच है। आस्तीन की लंबाई नापने के बाद अब हम आस्तीन के कपड़े को दो भागों में कट कर देंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड आपको आस्तीन के कपड़े को बीच में से दो भागों में कट कर लेना है। अब हम इसे फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद अब हम बकरम लेंगे। तो फ्रेंड हमारी बकरम की लंबाई आस्तीन की लंबाई के बराबर होनी चाहिए। अब हम बकरम की चौड़ाई नाप लेंगे। तो फ्रेंड हमारी बकरम की चौड़ाई साढ़े चार इंच है। अब हमें बकरम को इस तरीके से फोल्ड करना है, फिर हमें यहाँ से फोल्ड करना है। तो यहाँ से एक बराबर में फोल्ड कर लें, फिर हमें यहाँ से एक बार और फोल्ड करना है। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद फ्रेंड अब हमें क्या करना है, इसके बीच में हमें पत्ते की शेप में किनारे की साइड में इस तरीके से पत्ते की शेप में हमें डिजाइन बना लेनी है। इस तरीके से डिजाइन बनाने के बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाना ना भूलें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस तरीके से बकरम की कटिंग करने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके से आएगा फ्रेंड। इसे इस्त्री की सहायता से कपड़े पे आपको इस तरीके से चिपका लेना है और बिल्कुल इसी साइज का हम फ्रेंड एक दूसरा कपड़ा लेंगे। इसे डिज़ाइन के हमें नीचे की साइड में इस तरीके से लगाना है। इसे अच्छे से एक बराबर कर लें। कपड़े को नीचे के साइड में अच्छे से एक बराबर लगाने के बाद अब इसके बीचों बीच में हम सीधी सिलाई चलाएंगे। तो फ्रेंड इस तरीके से आपको बीच में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। सीधी सिलाई चलाने के बाद अब हमें क्या करना है, ऊपर की साइड से जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें इस तरीके से सिलाई चलाना है। तो फ्रेंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाना ना भूलें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो फ्रेंड इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। इसी तरीके से फ्रेंड हमें दोनों साइड में सिलाई चला लेनी है जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है। तो फ्रेंड इस तरीके से हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब यहाँ से धागे को कट करने के बाद अब हम दोनों डिज़ाइन को बीच में से कट करके अलग कर देंगे। तो इस तरीके से आपको बीच में से कट कर लेना है डिज़ाइन को।
डिज़ाइन को कट करने के बाद अब हमें क्या करना है फ्रेंड, जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी कटिंग करना है। तो यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़ा की कटिंग कर लेंगे। तो हमें सिलाई के हल्के से बगल में इस तरीके से कटिंग करनी है। इस तरीके से हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हमें डिज़ाइन को फोल्ड करके अच्छे से सीधा कर लेना है। तो फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाना ना भूलें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बिल्कुल इसी तरीके से जो हमारा दूसरा डिज़ाइन है उसे भी हम सीधा कर लेंगे। दूसरे डिज़ाइन को फ्रेंड हमने फोल्ड करके सीधा कर लिया है। इस तरीके से अच्छे से सारे डिज़ाइन को फोल्ड करके सीधा कर लें। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, अब हम डिज़ाइन को साइड में रख देंगे और डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। इसे हमें दोनों तरफ से इस तरीके से फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें सिलाई चला देना है। तो इस तरीके से दोनों तरफ से फोल्ड करने के बाद हम इसके ऊपर सिलाई चला के चौड़ी पट्टी वाली डोरी बना लेंगे। इस तरीके से फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे की कटिंग कर लेंगे। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, चौड़ी पट्टी वाली डोरी की कटिंग करनी है। तो हम साढ़े तीन इंच की लंबाई नापेंगे और यहाँ से कट कर लेंगे हम। बिल्कुल इसी साइज का फ्रेंड हमें ढेर सारी डोरी की कटिंग करनी है। तो हम ऐसे ढेर सारी डोरी की कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। डोरी की कटिंग करने के बाद अब डिज़ाइन बनाने के लिए फ्रेंड हम लंबा सा चौड़ा सा कागज़ लेंगे और जो हमारा डिज़ाइन है इसे यहाँ पे इस तरीके से लगाकर इसके किनारे के साइड में हम एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से फ्रेंड हमें दूसरे साइड में भी डिज़ाइन को ज्वाइंट करते हुए इसके किनारे की साइड में हमें सीधी सिलाई चला लेनी है। तो हम दूसरे साइड में भी डिज़ाइन में सिलाई चला लेते हैं फ्रेंड इस तरीके से। तो फ्रेंड हमारी इस तरीके से ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब किनारे के साइड से जो हमारा एक्स्ट्रा कागज़ है यहाँ से कट कर देंगे। अब हमें फ्रेंड डिज़ाइन में चौड़ी पट्टी वाली डोरी लगानी है। तो चौड़ी पट्टी यहाँ पे लगाना है फ्रेंड, डोरी को यहाँ पे इस तरीके से तिरछी में लगाना है। हमें एक डिज़ाइन में दो डोरी लगाना है इसे इस तरीके से अंदर के तरफ में। इसी तरीके से हम सारे डिज़ाइन में चौड़ी पट्टी वाली डोरी को लगाते जाएंगे।
इस तरीके से सारे डिजाइन में चौड़ी पट्टी को लगाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो इस तरीके से आपको इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। जिस शेप में आपका डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में इसके ऊपर सिलाई चला लें। और फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाना ना भूलें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब दो इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। इसे इस तरीके से फोल्ड करके डिजाइन के किनारे के साइड में लगाते हुए हम एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे और बिल्कुल इसी तरीके से हम दूसरे साइड में भी कपड़े को फोल्ड करके लगाएंगे और इसके किनारे के साइड में सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग यहाँ से कर लेंगे हम। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद अब किनारे की साइड में जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी कटिंग कर लेंगे। दोनों साइड से इस तरीके से आपको एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेना है। तो फ्रेंड हमने दोनों साइड में एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर ली है। अब हम आस्तीन का कपड़ा लेंगे। आस्तीन के कपड़े को हम यहाँ से इस तरीके से फोल्ड करेंगे और डिजाइन के ऊपर इस तरीके से लगाते हुए हम एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाना ना भूलें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और बिल्कुल इसी तरीके से हम दूसरे साइड में भी आस्तीन के कपड़े को ज्वाइन करके इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे भी आपको इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। तो फ्रेंड इस तरीके से हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब आस्तीन के कपड़े को आपको उल्टा कर देना है और डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेना है। यहाँ पे इसे इस तरीके से लगाएं और एक बराबर में इसके ऊपर सीधी सिलाई चला लें।
अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद आस्तीन के कपड़े को सीधा कर लें और यहाँ से कपड़े को हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड, कपड़े को फोल्ड करते हुए इस बात का ध्यान रखें कि फोल्ड किया हुआ कपड़ा आपका एक बराबर होना चाहिए, कहीं ज़्यादा चौड़ा और कहीं ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। तो फ्रेंड, इस तरीके से इसके ऊपर सीधी सिलाई चलाने के बाद फ्रेंड हमें क्या करना है, हमें इसमें फ्रेंड बटन लगाना है और मोती इस तरीके से लगाना है।